नमस्कार दोस्तों आपका स्वागता है मारे यूटूब चैनल स्टेडी 247 में दोस्तों आज हम आपके लिए जनरल साइन्स से समंदित कुछ इंपोडेंट क्यूशन लेकिया हैं जो आपके लिए बेरी एलफूल रहने वाले हैं दोस्तों पिछली एक्जाम में पूछे गए थे तो आम वहां से कबर किये हैं तो चलो शुरू करते हैं आज का पहला क्यूशन है प्रकृतिक चैन के सिद्धान्त का प्रतिपादन का नाम क्या है किस ने दिया थे यह सिद्धान्त तो इसका अंसर है दोस्तों चार्ल्स डार्विन प्रकृतिक चैन का सिद्धान्त का प्रतिपादन चार्ल्स डार्विन ने दिया था हूँ क्यूशन नम्बर दो है अनुवान्शिक समंदी के परियोग के लिए मेंडल ने किस पौदे का चुना किया था तो दोस्ते इस कांसर है माटर के पौदे का क्यूशन नम्बर तीन है एक वर्णिक व्यक्ति यानि क्लार ब्लाइंड्स में किस रंग की पहचान नहीं होती है तो दोस्ते इस कांसर है लाल वै हरा रंग की क्लार ब्लाइंड्स लाल वै हरा रंग की पहचान नहीं होती है क्यूसर नमबर चार है मेंडग में स्वास किस अंग द्वारा होती है तो दोस्ते इस कांसर है इन तीनों में यही त्वच्चा से भी करता है क्लेमों से भी करता है और फैपड़ों से भी करता है मेंडग स्वासन के लिए क्यूसर नमबर पांच है वास्तिवी मचली यह रियल फिस कौन सी है तो दोस्ते इस कांच रहे है इपो कैमपस यह वास्तिवी मचली कहलाती है क्यूसर नमबर पांच है मेंड़ किस वरक का जन्तु है तो दोस्ते इस कांचर क्या है एंपी फी बियो एंपी वियो चाहिए मेंड़ कि वरक क्या जन्तु है क्यूसर नमबर साथ है इस्तनियों का हर्द है कितने कोस्टक होता है इस्तन्दारी जानवरों के कितने कोस्टक होते हैं इस्तन्दारी वरक में रक्त का सबसे अधिक ताबमान किस जन्तु में पाया जाता है तो कौन से जन्तु का ताबमान सबसे ज़्यादा होता है तो दोस्तन इसका अंसर है बकरी का बकरी का सबसे ज़्यादा ताबमान होता है रक्त का किस नमबर नो है मचलिया किस अंग से सांस लेती है तो दोस्तों मचलिया किस अंग से सांस लेती है कमेंट करके जरूर बताए तो इस कांसर है गिल यहीं गल्फडो से मचलिया गल्फडो से सांस लेती है अगला क्यों सुना है सबसे बड़ा इस्तंदारी का नाम क्या है सबसे बड़ा इस्तंदारी कौन सा है दोस्तों सबसे बड़ा इस्तंदारी वलू वेल है कि उस्तंदारी कौन सा है तो एक चित्तर दिखाई दिए गया होगा तो यह सबसे छोटा पक्षी है जिसका नाम क्या है तो दोस्ते इसका आंसर है हमिंग वार्ड विश्व का सबसे चोटा पक्षी हमिंग वार्ड है कि उस्तंदार बारा है कशियर का जन्तु के सरीर में सरवद्दी कटोर भाग होता है तो दोस्ते इसका आंसर है इनेमल तो हमने देखा रहा है आपको इनेमल दात का उपर का सबसे कटोर सता होती है किस नमर तेरा है वलू में स्वांस यह वेहल में स्वांस की संग में होता है तो वेहल की संग से सांस लेती है तो दोस्ते इसका आंसर है फैंपडो से वेहल स्वांस के रिया फैंपडो से लेती है किसे नमर्चोदा हिं उत्तकों के अध्यान, समदि विज्ञान को कहा जाता है। वाड़ है, तो दोस्ते इस कांसर है इस्ट्रोलोजी, उत्तकों के अध्यान के लिए इस्ट्रोलोजी को प्रियोग के जाता है। कि यूशन नमबर 15 कोशिकाओं के समू को कहा जाता है तो इसके चार अप्सेंस है और उत्तर भी दिख गया होगा आपको तो दोस्ते ये ते कुछ महत्पुन इंपोर्टेंट क्यूशन तो आपको अगर वीडियो पसंदा है तो इसको लाइक करें चैनल को करें सब्सक्राइब और अपने फ्रेंट्स को भी शेयर के जरूर करें थैंक्यू जय वारत